सीतापुर में जब सपा विधायक साड़क किनारे नाले की गैस से भरने लगे घरेलू गैस सिलिंडर महंगाई की मार से जहाँ पुरा देश कराह रहा है वहीं केंद्रवा प्रदेश की सरकारी जनता को बरगलाने में लगी है डीजल पेट्रोल वर असोई गैस के दामों में लगातार बेतहासा व्रद्धी हो रही है और सरकार आपदा में अलसर तलाशने का जुम्ला लोगों को सुना रही है नालों से गैस भरने का प्रयास जन्दा के साथ सपाई कर रही है क्योंकि सत्ता पक्ष द्वारा नालों से गैस भरने की बात कही जा रही है उक्त बाते छेत्रिय विधाग नरेंदर सिंग वर्मा ने रामकुंड चोराहे के पास पैंते पूर मार्गे पर डीजल पेट्रोल और रसोई गैस की कीमतों पर हो रही बेतहाशा व्रद्धी का विरोध करते हुए कही गई श्वेत्रिय विधाग ने कारिकरताओं संग रसोई गैस के सिलंडर नालों से पाइप लगा कर भरने का प्रदर्शन करते हुए विरोध जता है विधाग ने कहा कि जनता महगाई की मार से कराह रही है जबकि सत्ता पक्ष के लोग आपदा में आवसर तलाशने का जुनला जनता को सुना रही है उन्होंने का कि वेभी आपदा में जनता के साथ आवसर तलाशें की और नालों से रसोई गैस के सिलेंडर भरने का काम करें की इस मोगे पर सपा कारी करता नदी महमर, शीवेंद्र प्रताप यादाओ, इस्तयाक साथ रिशी राजवर्मा, संजे बाजपई, सर्तार, साकेंद्र यादाओ, आज्याद, प्रमीर यादाओ, डॉक्टर प्रतीक सहिर, कई अन्य सपाई मौझूद रहे बेस्क रिपोर्ट अवाधी न्यूज